दोस्तों, रियलमी ने एक नया फ़ोन को लॉन्च करने वाला है, तो इसका नाम है रियलमी जीटी। इस फ़ोन को इस महीना 18 को फ्लिपकार्ट में लॉन्च होने वाला है। तो ये लॉन्च होने से पहले आप इसका जो की स्पेसिफिकेशन है उसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी होता है, जब जाके आप इस फ़ोन को ईजिली खरीद सकते हैं। तो चलो दोस्तों, इसके जो की फंक्शन है उसके बारे में देखते हैं। दोस्तों, इस फ़ोन के जो की फंक्शंस है, परफॉर्मेंस, डिस्प्ले, कैमरा और बैटरी, ये चार की फंक्शन के बारे में आज हम देखेंगे। पहला हम इसके परफॉर्मेंस के बारे में देखेंगे तो इसमें आपको फ्लैगशिप किलर एक चिपसेट मिलने वाला है, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का चिपसेट। ये नया चिपसेट है और पावरफुल चिपसेट बोल सकते हैं। और इस फ़ोन में आपको ऑक्टा कोर का प्रोसेसर दिया गया है। उसके साथ में आपको एट जी बी रैम मिलता है। इंटरनल मेमोरी आप देखेंगे तो वन ट्वेंटी एट जी बी का इंटरनल मेमोरी इसमें दिया गया है। ये बेसिक है। और एक वेरिएंट इसमें मिलता है वो टू फिफ्टी सिक्स इंटरनल मेमोरी और ट्वेल्व जी बी रैम के साथ में ये मिलता है। ये था परफॉर्मेंस। अभी डिस्प्ले के बारे में आप देखेंगे तो डिस्प्ले में आपको 6.43 इंचेस का डिस्प्ले, सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलने वाला है और 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में ये मिलता है। और इसमें आपको बेजल लेस पंच होल का डिस्प्ले इसमें दिया गया है। ये था इसका डिस्प्ले। अभी इसका जो मेन फंक्शन है वो कैमरा। रेयर कैमरा में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। उसमें 64 मेगापिक्सल मेन कैमरा उसको वाइड एंगल को के लिए यूज़ किया गया है और 8 मेगापिक्सल इसको अल्ट्रा वाइड के लिए यूज़ किया गया है और 2 मेगापिक्सल इसको मैक्रोस के लिए इसमें यूज़ किया गया है। ये था इसका रेयर कैमरे के बारे में। अभी सेल्फी या फ्रंट कैमरा में आप देखेंगे तो आपको 16 मेगापिक्सल कैमरा दिया गया है, आपको वाइड एंगल भी मिलता है। दोस्तों, कैमरा में थोड़ा मुझे कमी लगा क्योंकि जो भी फ़ोन अभी लॉन्च हो रहा है उसमें आपको minimum one one eight mega pixel दिया गया है और ये फ्लैगशिप बोल रहे हैं और इसका जो प्रोसेसर भी इतना बढ़िया है, लेकिन कैमरे में कंजूसी क्यों किया गया है, 64 मेगापिक्सल क्यों दिया गया है, क्यों 108 मेगापिक्सल नहीं दिया गया है। और फ्रंट कैमरा भी आप देख सकते हैं ओनली 16 मेगापिक्सल दिया गया है। इधर मुझे थोड़ा कमी लगा है, देखेंगे इसका कैमरा परफॉर्मेंस कैसे होगा, लॉन्च होने के बाद भी पता चलेगा। अभी हमारा नेक्स्ट फीचर है बैटरी के बारे में। बैटरी में आप देखेंगे तो 4500 एम एच का बैटरी इसमें दिया गया है और इसके साथ में आपको 65 वाट का फ्लैश चार्जिंग भी मिलने वाला है। तो ये था दोस्तों Realme GT 5G phone के की स्पेसिफिकेशन और इसका जो प्राइस मैं ऑलरेडी आपको बता दिया अराउंड 31,000 होगा और 18 को ये फ्लिपकार्ट में लॉन्च होने वाला है। ये, ये स्पेसिफिकेशन देखने के बाद आप डिसाइड कीजिए आप इस फ़ोन को ख़रीदना है या ना ख़रीदना है। तो मुझे लगता है ये इन्फॉर्मेशन थोड़ा तो आपको यूज़ हुआ होगा। ऐसे ही नया नया इन्फॉर्मेशन लेके दूसरे वीडियो में आपको मिलता हूँ। तब तक thank you for watching, take care all.